बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं राज, आप देख रहे हैं StudentsMedia youtube channel. Bihar university के 20 से 23 के पार्ट वन के छात्र छात्राएं, जैसे कि आप लोगों को कहा गया था कि 9 या 10 तारीख के आसपास से पार्ट वन की परीक्षा शुरू हो सकती है, उस तिथि को लेकर के आज एक रिपोर्ट आई है जिसमें अब माननीय परीक्षा नियंत्रक जी खुद कह रहे हैं कि 10 तारीख से जो है पार्ट वन परीक्षा लेने की योजना बनाई जा रही है। प्रैक्टिकल परीक्षा के बारे में परेशान है आप तो हम छात्र छात्राएं, तो प्रैक्टिकल का एग्जाम थियोरी एग्जाम हो जाने के बाद ही होगा। यदि 10 मई से पार्ट वन परीक्षा थियोरी की शुरू हुई तो फिर कहाँ वक्त मिलेगा अभी प्रैक्टिकल एग्जाम लेने का। और प्रैक्टिकल एग्जाम लेना तभी सही होगा जब आपके यूनिवर्सिटी का जो एडमिट कार्ड है, जो यूनिवर्सिटी रोल नंबर जिस पर प्रिंटेड होता है, वह एडमिट कार्ड आ जाएगा। उसके बाद ही विश्वविद्यालय को अच्छा होगा कि वो प्रैक्टिकल का एग्जाम ले, क्योंकि उन्नीस से बाईस के पार्ट वन का जब एग्जाम हुआ था उस वक्त प्रैक्टिकल का एग्जाम कॉलेज रोल नंबर पर ले लिया गया था, जिसके कारण रिजल्ट में ये हुआ था कि रिजल्ट भी जो है बहुत सारे प्रैक्टिकल वाले जो कॉलम होते हैं जिसमें एब्सेंट बता दिया गया था, क्योंकि कॉलेज रोल नंबर जो होता है नंबर ऑफ Students के ऊपर डिपेंड करता है। किसी में 100 स्टूडेंट है तो फिर एक से 100 तक के रोल नंबर होगा, फिर कोई दूसरा कॉलेज है उसमें अगर 50 स्टूडेंट है तो एक से 50 तक उस पर रोल नंबर होगा, और इस तरीके से मैच कर जाती है तो दिक्कत होगा। तो प्रैक्टिकल का एग्जाम थियरी एग्जाम हो जाने के बाद ही होगा। वहीं जो छात्र छात्राएं गेस्ट क्वेश्चन, जो भी भी क्वेश्चन होते हैं जिनके एग्जाम में आने की संभावनाएं होती है, देखिए गारंटी की बात कोई नहीं करता है कि ऐबे करेगा कि ऐबे करेगा, संभावनाएं बताई जाती है कि इसकी ज़्यादा संभावना है कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। तो गेस्ट क्वेश्चन यदि आपको चाहिए तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर मैसेज कर सकते हैं। हालांकि मेंटेनेंस चार्ज भी आपको कुछ देना पड़ेगा। आपको सिर्फ गेस्ट क्वेश्चन के भरोसे नहीं रहना है, क्वेश्चन बैंक से भी कम से कम 2017-2019 का क्वेश्चन पढ़ लेना है। केमिस्ट्री ऑनर्स वाले, फिजिक्स ऑनर्स वाले, जूलॉजी ऑनर्स वाले, आप लोग विशेष रूप से ध्यान देंगे। जितना ज़्यादा हो सके केमिस्ट्री ऑनर्स और फिजिक्स ऑनर्स वाले या जूलॉजी वाले आप पढ़ेंगे, क्योंकि यूनिवर्सिटी में देखा गया है कि केमिस्ट्री और जो जूलॉजी है उसका रिजल्ट अधिकतर फंस जाता है, तो केमिस्ट्री और जूलॉजी बॉटनी वाले ध्यान देंगे। मैथ वाले आपको जो है यदि सही से क्वेश्चन का आंसर आप अटैम्प्ट नहीं कर पाते हैं, लेकिन यदि आपका जो फॉर्मेट हो, होता है आंसर बनाने का मैथ के जो क्वेश्चन है, तो फॉर्मेट भी यदि आप अच्छे से बना करके आप जाते हैं आंसर लिखते समय, तो यदि आंसर सही से मैच भी नहीं करता है फिर भी फॉर्मेट यदि ठीक होता है, फॉर्मूला वगैरह, तो फिर आपको नंबर दे दिया जाता है। तो आप लोग जो है अपनी तैयारी जारी रखें और गेस्ट क्वेश्चन साथ ही क्वेश्चन बैंक, उसके अलावा भी यदि आपको वक्त मिलता है तो आप अपने गेस्ट पेपर से आप पढ़ते रहें, ताकि आपके माइंड में जो है ज़्यादा से ज़्यादा आइडिया जनरेट हो सके किताबी नॉलेज आपके सिलेबस के बारे में, और आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है एग्जाम में आप लिख पाएँ। एग्जाम में किस तरीके से लिखना है, साथ ही किस क्वेश्चन का आंसर जो है कितना पेज में देना है, किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसमें से कितने का आपको आंसर करना होता है, हम आपको हर चीज़ बताते रहेंगे। ये सब चीज़ हम आपको बोर्ड पर समझाने की पूरी कोशिश करेंगे, तो आप लोग संयम बरते। फिलहाल आप लोग अपनी तैयारी जारी रखें, किस तरीके से लिखना है वो हम आपको बता देंगे, और कितना क्वेश्चन अटैम्प्ट करना होता है, कैसे अटैम्प्ट करना होता है, हम आपको बोर्ड पर समझा देंगे। फिलहाल आप लोग अभी जो मटेरियल है उस पर फोकस कीजिए और पढ़ाई जो अपनी जारी रखें। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कहा जा रहा है कि संजय कुमार, परीक्षा नियंत्रक संजय कुमार ने कहा है, डॉक्टर संजय कुमार ने कहा है कि 10 मई तक परीक्षा लेने की योजना बनाई जा रही है, इसके पहले एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद से नीचे जो है रिजल्ट के बारे में कहा जा रहा है। यहाँ पर हेडलाइन इसमें इस तरीके से कहा गया है कि विश्वविद्यालय में दो वर्ष बाद जो है पार्ट वन की परीक्षा होगी। जो पार्ट वन उन्नीस से बाईस के एग्जाम हुआ था उसके अगले दो वर्ष बाद बीस से तेईस के पार्ट वन का एग्जाम होने वाला है, क्योंकि बीच में कोरोना वगैरह आ गया था। तो ये आज के दैनिक भास्कर की रिपोर्ट जो मैंने कोशिश की आप तक पहुंचाने की। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए।